अस्सलाम वालेकुम. विद्यार्थी मित्रांनो, आज आपण इयत्ता दहावी विषय मराठी पाठ क्रमांक दहा, पाठाचे नाव आहे डासपिटिका. या पाठाचे लेखक आहे अनिल अवचट. विद्यार्थी मित्रांनो, भाग एक मध्ये पहिला परिच्छेद आपण पाहणार आहोत. त्या माणसाला बाकी काही प्रश्नच नव्हते. तो सगळीकडे जमवून घेणारा माणूस होता. फक्त त्याची एकच अपेक्षा असे की रात्री निवांत झोपता यावे, पण ते डास तेवढीही इच्छा पुरी होऊ देत नसत. इस शख्स को किसी भी तरह का कोई सवाल ही नहीं था. वह शख्स हर जगह अपने आप को एडजस्ट करने वाला था और उस शख्स की एक ही ख्वाहिश थी कि रात में इत्मीनान से नींद आ जाए, मगर जो डास थे उसकी इतनी भी जो ख्वाहिश थी वो पूरी नहीं होने देते थे. त्याला काय म्हणावे, उनको क्या कहना. हा झोपला की झालीच त्यांची गुणगुण सुरू. ये शख्स जैसे ही सोया तो मच्छर उसके कान के पास गुनगुन आवाज शुरू कर देते थे. संध्याकाळीच खोली दार खिडक्या बंद ठेवून पाहिली. शाम के वक्त जो है उस शख्स ने दरवाजे खिड़कियां सब बंद करके देखा. अंगाला मलम चोपडून डासांना हटविण्यासाठी अगरबत्ती जाळून सगळं करून झालं. उस शख्स ने जो है तो अपने आंग को मच्छर भगाने का मलम भी लगा के देख लिया और मच्छरों को भगाने के लिए अगरबत्ती भी जला लिया, मगर डास जो है किसी भी तरीके का जो है उसे नींद नहीं आने देते थे. पंखा लावल्यावर मात्र जरा शांतता मिळू लागली, पण त्या ढणढण पंख्याचाही त्रास. और वो शख्स जो है फिर ये सारी बातें करने के बाद में पंखा लगा लिया करता था और पंखा भी जो उस शख्स का था वो ढनढन करके आवाज़ करता था, उसका भी उसे जो है त्रास था. अपरात्री जाग यायची तो पंखा बंद करून टाकायचा. और बीच में ही रात में जब उसे होशियारी आती थी तो वो पंखा बंद कर देता था. उकळायला लागलं की दारं खिडक्या उघडायचा. पंखा सुरू केला तरी आलेले याचं काय सोडणार होते त्याला. यानी पंखा बंद करते ही उस शख्स को जो है गर्म होना शुरू हो जाता था. फिर वो शख्स दरवाजे खिड़कियां सब जो है खोल देता था, मगर ये जो मच्छर थे ये क्या छोड़ने वाले थे? प्यारे बच्चों, यहाँ पर हम रुकते हैं. अल्लाह हाफिज़.